पी एस्टेट दोज़र चौबीदा फॉर्म किस तरह फिल करना है लर्न कर दे हां जडियां मेज़र गला हैं कुछ गला जई हैं जडियां टीचर एजुकेशन दे पॉइंट ऑफ व्यू ना तो जानने हैं जरूरी होन ओनालना मैं डिस्कस करांगा ऑप्शन केडी लेनी है स्थोडियां टेकनिकल गल्ला उसनियां वीडियो पाचुक कहां के फोटो री साइज करनी है अप्लोड करनी है असी सब तो पहला जामांगे पेस्ट डॉट आपटोप बार न फोटो पहले है मोबाइल लैपटोप जहां ईमिल जिड़ा है वह अपना फाइनल कर लेना चाहिए है क्योंकि जिस्तों तुसी रीजिस्टर होगे और एक बार ही हो सकते हो दुबारा जी घलत होंदा है दुबारा उस एमिल ते फोन नंबर नो यूज नह जरूरी है कि तुसी रीड करनी या नहीं है, मैं करके 10 दिन आ हाँ, information नो तुसी रीड कर दे हो, candidate website दसी होई है, जड़ी इस दे link नीचे दिता गया है, candidates are not required to send hard copy, किसे ने भी पंजाब स्कूल education board नो कोई hard copy print करके नहीं पेजनी हाँ, जदो ए पुरा form fill कर ले आ जाना है, उस तुसे category fill करो के, fees automatically generate हो जाएगी, अच्छा, debit card दे, UPI दे हना, internet banking दे जरीए दित्ती जा सकती है, payment आजकल तुसे इदा कर दे हो, दस्तनती जरूर जरूर नहीं है, application procedure की है, simple first step forward, fill online application form, note down, generate registration number, सब तो पहला application number, registration number, एस नू करांगे, इस से video विच आ पकर दे हाँ, सो जड़ा है, अगे की होएगा, अगे कर दे हैं, लास्ते अपलोड लेटेस्ट photograph and signature होईगी, उस तो बद payment होईगी, अच्छा, लेटेस्ट photograph signature, JPG, विच JPEG, विच PNG format विच हो सकती है, size जड़ा है, 5KB तो 50KB हो सकता है, signature दा भी 5KB तो 50KB विच हो सकता है, जड़ा है, no charge will be accepted through offline, कुछ भी तुसी offline नहीं करना, इस सब कुछ online होईगा, form filling offline होईगा, जो तोड़ा paper है, offline होईगा, paper pencil test है, तोड़ी sheet hard copy है, question paper पढ़ना है, उस सरकल लाकि OMR sheet ते, उस तरह paper होना है, कोई facts, application, email उननों नहीं करनी, no correspondence in this regard will be entertained, अच्छा, pay examination fees हो गया, एगल हो गया है, all steps are mandatory, okay, सारे steps कोई तुसी शड़ नहीं सकते, important instruction की है, पासवर्ड minimum जड़ा है, तोड़ा 8 तो 14 शब जड़ा है, character होना चाहिए है, उस विच एक upper case, एक capital letter, एक lower जरूर होना चाहिए है, एक numerical value होनी चाहिए है, for example, तुसी अपना नाम रख लिया, इसी वो capital रख लिया, बाकी छोटे रख लिया, और उस तो बाद 2004 रख लिया, जा अपना date of worth रख लिया, कुछ है इस तरह था, numerical value वे आगी, और special characteristics, for example, hash या at the rate of, इना चो कुछ असी नॉर्मली रख लियने है, इसनों copy ते save कर लाना चाहिए है, लिख लाना चाहिए है, for subsequent login candidate, यही जो password है, अगे फिर login करना है, तो mobile number पासवर्ड यूज होएगा, फिर तुसी कर सकते हो, candidates are advised not to disclose, share नहीं करना है, यह नॉर्मल गलना है, ethical गलना है, इस तो इलावा important है, how to reset password, इदी गल है, इत्ते click करना है, कि मैं agree है, जड़िया condition है, मैं पढ़ लिया है, और click here to proceed, मैं proceed करना है, अगे जाके, जड़ा personal detail आजाएगी, तुसी अपना 10th वाला, जड़ा नाम तो final है, marriage वली है, कुड़ियां जड़ियां, उननों कोई problem आदी है, उनने जड़ा भी final करना है, carefully नाम दे spelling फिल करने है, इननी डरना ली गल नहीं है, father's name है, mother's name है, date of birth है, select करनी है, gender male female, transgender, email address, इते fill कर देना है, और इते mobile number आ गया, identity type, के अदा आर काड होएगा, इते valid आ गय या, अदा आर नमबर या, voter ID, जड़ा भी नमबर तो आडेको है, दोना चो एक क्लिक कर सकते है, for example, अदा आर काड है, और इते अदा आर नमबर एंटर कर देना है, correspondence address था उननों, जड़ा पता है, simple है, house नमबर एनना, महला माताब जरी वगरा वगरा, जो भी तो अदा पिन कोड ज़रूर लिखो, permanent address, same as correspondence address, इते क्लिक करो, ओ, इते फिल हो जाएगा, so करंदी ज़रूर नहीं पाईगी, choose password, password आठ तो 14 शाब दा पिछे गल कर रहा है, so तुसी पहले copy ते लिख के रखो, याद रखो, पहली बर कर लग गया, फिर password नो repeat इते करना है, confirm होएगा, ज़र दोनों मिल देने, फिर ओ अगे चलेगा, नहीं तो, caption देदेगा, कि अपना password, match नहीं तो अड़कर रहा है, दुबारा करो, so carefree password, केड़ा, upper case, lower case, special character, आठ तो 14 शाब्द, याद रखना है, security question है, एथे option आंदी है, ओदे विच्चों, for example, which is the website you rarely visit, याद रखना है, what is the name of your first school, याद मैं क्लिक किता, केड़ी स्कूल पढ़ा हूँ है, और मैं अपना केड़ी पब्लिक स्कूल पहला लिख देता, याद फाइनल हों तो बाद, याद मैं क्लिक किता, कि मैं इसारा जो information है, correct है, मैं देख लही है, इस तो बाद मैं इस अब्मिट करांगा, क्यों इस परस्नल डिटेल, तो यह तो अडिकोल आजाएगी, परस्नल डिटेल ते क्लिक कर दे हो, और एक अंदे ने के, कैटेगरी एक वरी स्लेक्ट कर लगी, तो फीपे हो गई, तो यू विल बी नॉट अबल तो चेंज, इसलिए दो चीज़ां, कैटेगरी ते अपनी फीज पहला जनी चेंज करनी तो बाध बाद कुछ चेंज ने हो ना इसारी परस्नल डिटेल गडिय हाःःःःःः डिस्प्ले हो ज़िगी है, एदे चे बाखकी चीज़ां जटियां फीज्टीयां फिल कर रहा रहा है, इते Category है, जडिए फिल किती गई में चूस कर लिए जर के अज आजन दी है तो सी केर फुली एक वरी सोचके अपनी के टेगरी फिल कर दी है ओपी सी ओनली फुर पंजाब है अबाकि जे कोई अधर स्टेट था है और लास्ट वाला क्लिक कर देगा सो इदसन वाली गल नहीं है domicile जिड़ा certificate तो अडिकूल है ओ वाला तुसी कर देना है पंजाब दा है जी पंजाब अधर देन पंजाब है ओ स्लेक्ट कर लेना है employment status not employed or implied whatever is differently able के handicapped नहीं हो इस तो बाद इसनों save और next आ जाना है personal detail submit successfully okay इस तो बाद जिड़ा है apply for candidate are required to only one time registration for single level or multiple level देखो इनने eligibility criteria दिते गहने confused होगे तो नहीं समझ नहीं आनी तुसी यह देखना है कि मैं B.Ed, D.L.Ed, B.Ed special education और ITEP कोई भी प्रोग्राम होदे पहले से मच हो दूजे तीजे चौथे से मच हो पूरा कर चुके हो एक साल दी B.Ed है दो साल दी B.Ed है इस सारे जड़े eligible ने माक्स दी कुछ हजे ना सोचो माक्स दी जो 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 पर माप पंजाब स्टेट ने कर निया उदो clear होएगा नॉर्मिल 55% graduation जो रखे जा पिछे है गजट पे चलिख्या होया फिलहाल तो जिनने भी माक्स है तो तो क्रराव टुट करोगे लुट एधिक एडि कीटी हुई है ये टपर 5 ना कर लोगे है अधिक kij यह दि बी आर दोनों कीती है बोथ पेपर 1 & 2 तो Campus जो जाएगी ओशन dec कर लोगे क्या है डू यू मीट एनी एजुकेशनल कौलिफिकेशनल लिस्टेट अबव हां यह सी करना है तुसे मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशनल इस दी वक्रे तोर्थ वीडियो देती गई है एड्रॉप डॉप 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 दे विच जुसे एथे क्लिक करोगे क क्लिक करना तो बाद यह थे जे तुसी बीएड दो साल दी है तो इस दूसरे वाले नो बीए बीएसी विद एट लीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स एंड वन यह रहना यह वन यह वाले तो टू डियर वाले इससे नहीं क्लिक करना नहीं है जी रिजर्व केटगरी है तो अधर उव्किलन्ट घ्री किती है और कर चार साल इंटेग्रेट अधर ब्लर प्रोल्ग्रम बाद प्रोल्ग्रम बात कर देने सो इदे विच्छो तुसी बीए बीए सी टू ये डिप्लोमा इने अलिमेंटरी एजूकेशन सो ए सारे पीए स्टेट टू दे सकते ने इना चो तुसी आप्ट कर लाना है नेक्स चल दे हैं एदे विच्छ तुसी अपनी स्ट्रीम जे क्योंकि पेपर दो पर रहा है ओदे विच्छ स्ट्रीम ने साथ दे करीब स्ट्रीम देतिया हूं यहां फॉर एग्जमपल मैं हिस्ट्री प्लिटिकल साइंस वाला हां तो मैं सोशल स्टडी नो चूज करांगा जे तुसी कमर्स दे हो नैच्रली तुसी कमर्स सोशल साइंस चांदी है तुसी यह दिखना है नॉर्मली के जड़े 60 कोश्चन ने 60 कोश्चन तो और वो चोहन मिनों साइंस में स्ट्रीम लें फिर तौडिजडी है साइंस में दे कोश्चन हो या दस-पंद्रां कोश्चन पैडा गोजी जानगे जे तुसी आर्ट एन्ड क्राफ्ट दे हो 60 कोश्चन ने थे हो नगे फिजिकल एजूकेशन सिक्स्टी कोश्चन ने थे हो नहीं जदा शिमरन इस तीम तेरी करवांगे, आसी टीम तेरी करवांगे, लिए वह बहुंच है तो होम साइंस लिए उर्दू हो दो उर्दू लिए, मुजिक हो दो म्यूजिक दो 60 गोश्चिंस संस्क्रिट दो घेए, पुर्दू ना तीन लैंगविज ली तुसी अलीजिबल हो जाओगे सिर्फ उर्दू ते संस्कृत ली एओप्शन लेनिया तो ठीक तो यह आप्शन तुसी अपनी फिल करके केरफुली जेड़े बी टेक वाले ने बी कॉम वाले ने बी बी ए वाले ने जा अडिशनल पेपर दे के सोशल साइंस नो ही प्रैफर कर दे हैं मैं दस दियां क्योंकि सोशल साइंस वेच्टी प्लिटिकल जोगरफी दे कॉश्चन पुछे जान देने ओधी तियारी करनी साइंस दे जहां बाकी सब्जेक्ट दे मुकाबल जड़ी है सोखी है सोशल साइंस नो प्रैफर करनगे एथे सेव एंड कंटिन्यू आ गया एक करके अप्लाई पेपर सक्सेस्फुली ओके हो गया इस तो बाद बेसी क्वालिफिकेशन पर नहीं है सिंपल है आर्ट्स मैं आर्ट्स पड़े होया है ना ओप्शन आगे कुमर्स साइंस अदर्स मैं आर्ट्स पर ली कुमर्स वाली दिखो ऑप्शन है कितो किती है पंजाब स्कूल एजूकेशन बोर्ड तो ऑप्शन आंदिया तुसी बोर्ड चोलना ना है कि परसेंटेज है फॉर एक्जमबल हजार विच्छों ने माक्स माक्स फिल कर देने है उप्टेंड माक्स हो ज अब वाले हो तो डिग्री हाना गया विछ नवाले नाम आ फ्र एक्जमब बीया ध्युकेशन बाड फोर यह आई टप है बीया टौटें आएट लुकेशन तो किती हुए क्यों को चुंप उचले से मेनों नहीं समझाई मिरकष फूच्छ भी पुच्छन ना लिगा है आई और नाम फिल कर देना है कडो की तीए 20 एफ पास है जिए पास नहीं है यह सम ववान चो टू चो थीचो फोर चो हजे कंपार्मेंट है हाना चल रही है तोसी प्रस्विएंग टे क्लिक कर देना है किन्ने प्रसेंट माक्स ने न करके तुसी से वंड कंटीनू अगए चल जाओ फोटो किस तरह अपलोड करनी है फाइल नू चूज करना है मैं वीडियो एस वीडियो दे थले लिंक पादांगा उसनो तुछ क्लिक करो देखो के फोटो नू रिसाइज करना है क्योंकि पांच केपी तो पजा केपी दे विचकार फोटो सा नू चाहिए है सो फाइल चूज करनी है क्छी फाइल साइल फाइल कर या फ्रेक्गनेू और ए उपन टे खलीक चुछ कीता और ओड फाइल साइज यत्हित अधे जड़ी है आ जाएगी योर फाइल साइज तू सा्याल होगी यह tout गोगी होगी ही तो इसे तरह इते चूज फाइल सिगनेचर वाली इते सिगनेचर किते फॉर एक्जामपल में ए पहलना तो करके रखे होगे ने उपन ते क्लिक किता और इते वह जाएगा ओकेंदे टू लार्ज है अच्छा फे में दूजे शोटे करके रखे होगे ने ए एकर के उपन किता और फोटो भी आगी और जड़े सिगनेचर अप्लोड होगे on save and continue असी क्लिक करदता फोटो एंड सिगनेचर करो जित्थे तुसी file है अपने सेव हो जाएगी तो अनो location पता लग जाएगी सो soft ही save कर सकते हो print लेना है print अपने printer थे वी ले सकते हो सो इस तो बाद तुसी इत्थे मैं cancel करना लगा है इस तो बाद proceed for payment and declaration declaration दे विच है कि सारी information मैं सच्ची है मैं सच्चा बंदा information सच्ची है wrong होगी थे जिम्मेवारी मेरी होगी इसनों एक वरी पढ़ भी सकते हो इते click कर दें दो yes मैं यह सब कुछ पढ़ लिया है इस तो बाद तुसी तो आड़ application number है note कर लेना है फोटो ले सकते हो और तो फीस आगे किन नहीं बन दे क्यों कि मैं एक परियासी जदो पर्दा 2000 आजाने सी category जडी पर्दा उधे मताबक 500 आजाने सी तो यह थे जनी फीस आई है उते उनी फीस पेमेंट करनी है पेमेंट ते जावां के after final submitting you will be able you will not be able to modify हुन तुसी शोर कर लेना है कि हुन मैं कुछ भी देखना नहीं है कोई गल्ली दिन है एक दिन तुसी इसनों सेव कर लो और दोबारा देखना देख लो जहां अपने ब्रदर सिस्टम एक वरी दिखा लो मैं कोई गल्ती तर नहीं किती में ज़र गल्तियां हुन दिया ने पांच तो आठ देविच कार साइद एही डेट है उदेविच क्रेक्शन दी टाइम भी दिता जाएगा सो इस तो बाद पेमेंट करनी है पेमेंट वाला स्टेप जिड़ा है मैं इते स्किप कर रहां क्योंकि पेमेंट मैं करनी सक्दा सिर्फ इते तक वान द ज्यादा ऑखा नहीं है इस तो ऑखा सेलेक्शन टेस्ट जिन मास्टर केंडर केने हैं उसले बहुत ज्यादा मेनत करनी पहने पहने दिया एक सो पंताली तक एक सो बताली तक मेरिट बहुत जान दिया है उताड़े सब्जेक्ट दाही होएगा इदे विच जीड़े पहले स साल दे सारे question होंगे learning management ते system होंगे तुसी question देख दे हो पढ़ दे हो answer लोंदे हो feedback एकदब मिल दी है right है wrong है पता लगदा है गलती तहां भी wrong है तहां ही पता लगदा है so thank you Dr. Thira Singh Learn to Actualize